फ्रेंड, देखिए मैं आज आप लोग के लिए क्या बना रही हूँ। देखिए तो सही, बन क्या रहा है। देखिए देखिए। अब देखिए तो। आज मैं आप लोग के लिए बना रही हूँ आंवले का अचार। मेरा वीडियो फुल वॉच कीजिए, उसमें मैं कुछ आपको टिप्स भी दूँगी कि जिससे आंवले का अचार ख़राब ना हो और लंबे समय तक चले। उसके लिए आपको मेरा वीडियो फुल वॉच करना पड़ेगा। हेलो फ्रेंड, मैं हूँ Preeti Dhote, प्रीति चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। मैं आंवले की, आंवले का अचार बनाने के लिए पहले ये पॉलीथीन में मार्केट से दो किलो आंवले लाए थे। मैं पॉलीथीन खोल लेती हूँ। ये देखिए, ये आंवले लेके आए थे। दूसरी भी पॉलीथीन में आंवले की खोल लेती हूँ। फ्रेंड, आप लोग सब कैसे हो कमेंट करके बताइएगा। और मेरी रेसिपी आप लोग को कैसी लगती है प्लीज़ कमेंट करके बताइए। ठंडी का मौसम चल रहा है और आंवले का कुछ बनाया नहीं, ऐसे कैसे हो सकता है। ठंडी के मौसम में तो आंवले का बहुत कुछ बनता है, मुरब्बा हो गया, अचार हो गया। तो मैं आप लोग के साथ अचार की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने एक गंजी ली है, उसको गैस पे चढ़ा दिया है, पानी, उसमें पानी लिया हुआ है। तो पानी में अब मैं आंवले डाल देती हूँ। मैंने आंवलों को अच्छे से साफ कर लिया है, गैस ऑन कर लिए। ऐसे ही मैं पूरे आंवले डाल देती हूँ उसमें। ये दो किलो के लगभग आंवले हैं। देखिए फ्रेंड, मैंने पूरे आंवले डाल चुकी हूँ, पर मेरे को ये गंजी थोड़ी छोटी लग रही थी तो मैंने गंजी यहाँ पे चेंज कर दी है। देखिए मैं और डालते ही जा रही हूँ। फिर मेरे को बड़ी गंजी में शिफ्ट करना पड़ा क्योंकि वो उबाल नहीं पा रहे थे अच्छे से। ये देखिए, अब इसमें एक अच्छी उबाल आने देते हैं कि अच्छी उबाल आने तक, मतलब कि उसको अपन चेक करेंगे कि ये जब तक पक ना जाए तब तक इसको पकाएंगे। पकने के बाद ये टूट जाएंगे। मैं पकने के बाद भी आपको दिखाऊंगी कि कैसे पकते हैं ये।
देखिए फ्रेंड, उबाल आना चालू हो गई है। ये देखिए, और देखिए आंवले का कलर भी चेंज हो गया है। पहले ग्रीन ग्रीन दिख रहा था, अब देखो वाइट सा येलो में से आ गया है, येलो कलर में से आ गया है, थोड़ा लाइट येलो। देखिए ऐसे हाथ से करेंगे तो ये टूट गया, मतलब ये पक चुके हैं। पहले कच्चे वाले नहीं टूट रहे थे। अब मैं यहाँ पे बांस की टोकनी लूँगी, उसमें ये निकाल लूँगी। बांस की टोकनी को मैंने पहले अच्छे से वॉश कर लिया है। बांस की टोकनी इसलिए ली क्योंकि उसमें से पानी पूरा नीचे निकल जाता है और ऊपर ऊपर अच्छे से रह जाते हैं। ये देखिए, अब मैं एक एक ऐसे ही तोड़ लेती हूँ आंवले को और इसकी गुठलियाँ अलग कर देती हूँ। ये देखिए, ऐसे ही मैं पूरे आंवले कर लेती हूँ। देखिए देखिए फ्रेंड, इसको ऐसे आसानी से टूट जाता है ये पकने के बाद। ये देखिए मैंने पूरा कर लिया है। फिर इसको मैंने थोड़ी देर धूप में रख दिया था। पूरा करने के बाद फिर मैंने इसको धूप में रखा था थोड़ी देर। मैंने धूप रखी आ, मैं दिखाया उसको कि इसका पानी सूख जाए। ये देखिए फ्रेंड, पानी सूख चुका है इसका अच्छे से, थोड़े रोस्ट हो चुके हैं ये। अगर वैसे ही गीले में अपन अचार बनाएंगे तो ख़राब हो जाएगा। टिप्स नंबर वन, अगर गीले पानी में ही अपना अचार बनाएंगे तो वो ख़राब हो जाएगा जल्दी, उसमें फफूंद पड़ पड़ जाएगी, इसलिए मैंने उसको थोड़ा सा धूप में रखा हुआ था। अब यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली, कढ़ाई में मैं ऑयल ऐड करूँगी। यहाँ पे मैंने रिफाइंड ऑयल ऐड किया है क्योंकि हमारे यहाँ सरसों का ऑयल नहीं खाते हैं। अगर आपको सरसों के ऑयल में बनाना है तो आप सरसों के ऑयल में बना सकते हो। जो सरसों का ऑयल खाते हैं वो सरसों के ऑयल में बना सकते हैं। सरसों का ऑयल गर्म होने के कारण हम लोग रिफाइंड ऑयल का ही ज़्यादा उपयोग करते हैं और हमारे इधर जहाँ तक रिफाइंड ऑयल ही यूज कर, किया जाता है। तेल गरम होने देते हैं अच्छे से। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए, देखिए हाथ से चेक कर लेंगे कि तेल गरम हो गया है क्या।
देखिए फ्रेंड, देखिए अब मैं हाथ से चेक कर रही हूँ कि तेल हो गया है क्या। अब तेल हो चुका है। अब मैं इसमें हींग ऐड कर देती हूँ। यहाँ पे मैंने एवरेस्ट की हींग ली हुई है थोड़ी सी, इतनी मैंने हींग उसमें ऐड कर दी है। हींग से टिप नंबर टू कि हींग से ये ख़राब नहीं होता है और टेस्ट भी अच्छा आता है और जल्दी इसमें फफूंद नहीं पकड़ती है। अगर गरम तेल में हींग ऐड कर दी जाए तो उससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है और ख़राब भी नहीं होता है अचार। हींग डालने के बाद थोड़ा सा चम्मच से उसको हिला देना, नहीं तो एक ही जगह वो एक ही जगह इकट्ठा हो जाएगा, इसलिए थोड़ा सा मैंने चम्मच से उसको घोल दिया है। और यहाँ पे मैंने मसाला यूज किया है, नीलम का अचार मसाला है। इसमें कुछ भी डालने की अपने को ज़रूरत नहीं है, झटपट इस पैकेट से झटपट बन जाता है। ये मैंने 200 ग्राम का ऐड किया है। मैं 2 किलो अचार में 200 ग्राम का पैकेट यूज कर रही हूँ। आपका जैसे आधा किलो का, आधा किलो का भी ऐड कर सकते हैं आप, उसमें 4 किलो का आराम से बन जाएगा, 4-5 किलो का। ये देखिए मैंने कटोरी में निकाल लिया है, इसमें सब ऐड रहता है, इसमें कुछ ऊपर से अपने को ऐड करने की ज़रूरत नहीं रहती है। इस मसाले में खाने से भी बहुत अच्छा लगता है, अचार खाने में भी बहुत अच्छा लगता है इस मसाले में। 200 ग्राम पैकेट में पूरा ले लूँगी क्योंकि इसमें लग जाएगा उतना 2 किलो में। मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये देखिए अब मैं इसमें आंवले ऐड कर लूँगी। ये झटपट और आसानी से बनने वाला अचार है और बहुत कम समय में बनके तैयार हो जाता है और मसाला बनाने की भी झंझट नहीं रहती है। नीलम इसमें अदर मसाले भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं रहती है, इसी मसाले में सब कुछ हो जाता है। और ये मसाला खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है अचार। और इसको स्टोर करके भी रख सकते हो, एक डेढ़ महीना, दो महीने के लगभग, या साल भर भी रह सकता है। इसको अच्छे से मिक्स कर लो।
देखिए फ्रेंड, मैंने अच्छे से उसको मिक्स कर लिया है। देखिए, अचार बन के तैयार है। बहुत आसानी से और बहुत आसान तरीके से अचार बना हुआ है। आप लोग इसे ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए। और मेरा चैनल पसंद आता है, मेरी अचार की रेसिपी आप लोग को पसंद आती है तो like, subscribe, comment, bell icon press कीजिए और कमेंट करके बताइए कि मेरा आंवले का अचार आप लोग को कैसा लगा। प्लीज़ प्लीज़ कमेंट किया कीजिए, वॉच टाइम बढ़ाइए फ्रेंड। अब मैं इसको बॉटल में निकाल लेती हूँ। देखिए अच्छे से पूरे इसमें लग चुका है, मसाला अच्छे से ऐड हो चुका है उसमें। देखिए खास ये देखिए बन चुका है अचार। अब मैं इसको बॉटल में निकाल लेती हूँ। ये देखिए, ये दो किलो का अचार है। देख रहे हैं ना फ्रेंड, बहुत ही कम समय में बन के तैयार है। इसमें कुछ ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगी और ज़्यादा वो भी नहीं कि अचार कैसे बनाएंगे, क्या करेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। जल्दी से बहुत आसान तरीके से अचार बन चुका है। देखिए फ्रेंड, ये देखिए मैंने पूरा ही निकाल लिया है। अब इसको एक तो आप ढक्कन से भी लगा सकते हैं, टिप नंबर थ्री, एक तो ढक्कन से भी लगा सकते हैं, पर वो थोड़ा गलने में प्रॉब्लम करेगा। हम्म और दूसरा दूसरी टिप ये है कि आप इसको कपड़े से ही बांध के रख सकते हैं, जैसा भी आपको पॉसिबल लगे वैसा आप कर सकते हो। लेकिन मेरा कहना तो ये है कि अगर आप कपड़े से बांध के रखोगे तो जल्दी गलेगा और ख़राब नहीं होगा। जैसे अगर अचार बनाते हैं अपन तो ऐसे कपड़े से लपेट के उसको रखे उसके मुंह को तो ख़राब नहीं होता है। ये तो मैं आपको दिखा रही थी, अभी मुझे इसमें तेल भी ऐड करना है। तेल भी इसलिए ऐड करना है क्योंकि अचार ख़राब ना हो और लंबे समय तक चले। और अचार में तेल कभी भी अचार के ऊपर तक तेल होना चाहिए जिससे वो ख़राब ना हो। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली है, उसमें ये तेल ऐड कर दिया है। यहाँ पे मैं अंदाजे से तेल ले रही हूँ। आप लोग सरसों का तेल अगर खाते होंगे, सरसों का तेल यूज करते होंगे तो आप यहाँ पे सरसों का तेल भी गर्म करके उसको ठंडा होने देना, उसके बाद फिर अचार में मिक्स कर देना। यहाँ पे मैं तो रिफाइंड तेल यूज करती हूँ, इसलिए मैंने रिफाइंड तेल ही गरम किया है। मैंने हाथ से चेक कर लिया है कि ये गरम हुआ है क्या। जैसे ही अगर ये गर्म हो जाता है, क्योंकि अच्छा गर्म करना है अपने को, उसके बाद उसको ठंडा करके ही अचार में ऐड करना है। ये देखिए गर्म हो चुका है तो मैं इसको बंद कर दूंगी। फिर इसको 15 से 20 मिनट तक, जब तक ये अच्छे से ठंडा ना हो जाए, तब तक मैं इसको ठंडा होने देती हूँ। देखिए फ्रेंड, ये ठंडा हो चुका है तेल। अब मैं इसको अचार में ऐड कर देती हूँ। देखिए मैं अचार में डाल देती हूँ। ये देखिए तेल ऐड कर दिया है। अब उसको थोड़ा सा हिला देते हैं कि अच्छे से ऊपर नीचे तक तेल ऐड हो जाए। देखिए फ्रेंड, अच्छे से हिला देना है उसको कि ऊपर नीचे से अच्छे से तेल उसमें ऐड हो जाए, कि पूरा तेल में वो मिक्स हो जाए। अब मुझे शांति नहीं मिली <laughs> हिलाने से, तो मैंने यहाँ पे चम्मच से भी उसको घुमा दिया है। देखिए मैंने अच्छे से घुमा दिया है उसको। अब मैं इसको कपड़े से अच्छे से लपेट दूंगी। देखिए फ्रेंड, मेरा अचार बनके तैयार है। अगर आपको मेरा अचार की रेसिपी पसंद आती है तो like, subscribe, comment, bell icon press कीजिए। और अब मैं इसको कपड़े से अच्छे से लपेट के इसको मैं धूप में रख दूंगी। अगर आप धूप में रख सकते हैं तो रख दीजिए, तो बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं रख सकते हैं धूप में तो कोई बात नहीं, अंदर भी इसमें अच्छे से ऑयल डाल दीजिएगा तो आपका अचार ख़राब नहीं होगा। पर अगर धूप में रख दोगे तो और अच्छी बात है। चलिए फ्रेंड, अपन इसको धूप में रख के आते हैं। देखिए यहाँ पे मेरे पानी की टंकी के ऊपर मैंने इसको रख दिया है धूप में। धूप में रखने से और अच्छे जल्दी गल जाता है। टिप नंबर फाइव। और अचार में अच्छे से अगर तेल रहा तो उसमें फफूंद नहीं लगती और जल्दी ख़राब नहीं होता है और लंबे समय तक चलता है। Thank you. अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो like, subscribe, bell icon press कीजिए।